हेलो दोस्तों, आपका अपने यूट्यूब चैनल एजे सर में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। जो पहला क्वेश्चन है वो पीतल किसकी मौजूदगी में वायु में निरंतर रखने पर जो है रंगहीन हो जाता है। यानी जो पीतल होता है उस पीतल को किसके साथ मिला करके वायु में रख दें तो वह रंगहीन हो जाएगा, मतलब उसका रंग जो है पीतल का उड़ जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। अब यहाँ पर ऑप्शन है, ऑप्शन ए होगा एल्युमिनियम फास्फाइड, ऑप्शन बी होगा ऑप्शन बी होगा हाइड्रोजनित वेफर, ऑप्शन सी होगा हाइड्रोजन सल्फाइड, ऑप्शन डी होगा एल्युमिनियम सल्फाइड। अब इस, इसका जो आंसर होगा यानी कि हाइड्रोजन सल्फाइड। अगर, अगर आप पीतल को हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ मिला करके खुले में रख देते हैं तो वो, वो जो है पीले का मतलब उसका जो कलर है वो उड़ जाएगा, यानी कि वो रंगहीन हो जाएगा। दूसरा नंबर क्वेश्चन है वो जंग रोधी इस्पात का निर्माण इस्पात का मिश्रण किससे होता है। यानी कि जो जंग, जो जंग रोधी इस्पात, जो जंग रोधी इस्पात बनाया जाता है उस, उसमें क्या-क्या चीज़ें मिला, मिला दी जाती हैं जो कि खुले में रहता है, मतलब कि जाड़े गर्मी वर्षा मतलब कि पूरे साल भर पड़ा रहता है खुले में, तब भी उसमें जंग नहीं लगता है। क्यों, उसमें क्या चीज़ मिलाई जाती है? पहले आपके जो विकल्प हैं, जो ए होगा वो ताम्र और निकेल, और जो विकल्प नंबर जो बी होगा वो क्रोमियम और निकेल, और ऑप्शन नंबर सी यानी कि जो ताम्र और क्रोमियम, और ऑप्शन नंबर डी मैग्नीज और ताम्र। अब जो इसका आंसर होगा ये क्रोमियम और निकेल, यानी कि यानी कि इस्पात में जो है निकेल और क्रोमियम मिला दे, मिला देने के बाद में जो है तत्व, जो तत्व का जो ऑक्सीकरण होता है वो कम बंद हो जाता है, यानी कि जो है वो ऑक्सीजन से क्रिया करना ख़त्म हो जाता है, मतलब वो ऑक्सीजन से क्रिया नहीं कर पाता है, जिसके कारण उसमें जंग नहीं लगता है। अब बात करते हैं जो थर्ड नंबर क्वेश्चन की, जो है बाज़ार में बिकने वाला मानक 18 कैरेट सोना होता है, यानी कि जो बाज़ार में बिकता है, जो सोना बाज़ार में बिकता है उसमें कितना परसेंट सोना और किस, कितना परसेंट धातुएं होती हैं, मतलब अन्य धातुएं होती हैं, और कितना परसेंट उसमें सोना होता है, इसके बारे में पूछा गया है। जो इसमें जो पहला विकल्प होगा वो बयासी, बयासी भाग सोना और 18 भाग अन्य धातुएं, और जो विकल्प नंबर बी है वो 18 भाग सोना 6 भाग अन्य धातुएं, और जो विकल्प नंबर सी है वो 18 भाग सोना 82 भाग अन्य धातुएं, जो विकल्प नंबर डी है वो 9 भाग सोना यानी कि 15 भाग अन्य धातुएं। आप, आपका जो आंसर होगा वो विकल्प नंबर ए सही होगा, यानी कि बयासी भाग सोना और 18 भाग अन्य धातुएं। जो बाज़ार में सोना बिकते हैं उसमें जो है बयासी परसेंट तक सोना रहता है और 18 परसेंट तक अन्य धातुएं रहती हैं। ओके दोस्तों, अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर कोई भी आपका क्वेश्चन है तो नीचे comment करें, उसका, उसका आंसर ज़रूर से ज़रूर दूंगा।